Hello everyone, welcome to your channel learn English story time. कहानी के आखिर में दिए गए सवाल का जवाब जरूर दें क्योंकि ये आपके प्रैक्टिस और रिवीजन से जुड़े हैं। अब शुरू करते हैं आज की कहानी। आज की हमारी कहानी है The Wise Farmer. The wise, wise मतलब बुद्धिमान, चतुर, चालाक, होशियार, फार्मर यानी कृषक, किसान या खेतीहर। The Wise Farmer यानी बुद्धिमान किसान। एक बुद्धिमान किसान की कहानी है। वन, एक, नाइट रात, एक रात, आ एक, वाइज बुद्धिमान, फार्मर किसान, वॉज था, रिटर्निंग लौट रहा, होम घर। एक रात एक बुद्धिमान किसान घर लौट रहा था। फ्रॉम से, आ एक, फेयर मेला। एक रात एक बुद्धिमान किसान मेले से घर लौट रहा था। ही वह यानी किसान, बॉट खरीदा, आ एक, बफेलो भैंस, फ्रॉम से, देयर वहां, और वहां से यानी मेले से किसान ने एक भैंस खरीदा। वाइल जब, ही वह, वॉज था, पासिंग गुजर रहा, थ्रू यानी से के माध्यम से, के बीच में से, आ एक, डेंस घना, फॉरेस्ट जंगल। जब वह एक घने जंगल से गुजर रहा था, आ एक, डेकॉइट यानी डकैत, डाकू या लुटेरा, केम आया, इन फ्रंट ऑफ सामने, हिम उसके। और जब किसान एक घने जंगल में से गुजर रहा था, एक डकैत उसके सामने आया। ही वह, हैड था, आ एक, बिग बड़ा, स्टिक डंडा, लाठी या छड़ी, इन में, हिज उसके, हैंड हाथ, और उसके यानी डकैत के हाथ में एक बड़ा सा डंडा था। ही वह, सेड बोला, गिव दो, मी मुझे, ऑल सब कुछ, दैट जो कुछ, यू तुम या तुम्हारे, हैव यानी हैं। याद रखिएगा किसी के पास कुछ है तो इसमें हैव का प्रयोग किया जाता है। और डकैत ने किसान से कहा, मुझे वो सब कुछ दो जो तुम्हारे पास है। द फार्मर किसान, वॉज था, अफ्रेड यानी भयभीत होना, डरा हुआ होना, और किसान बहुत डरा हुआ था। ही वह, गेव दिया, ऑल सब कुछ, हिज उसका, मनी धन, रुपया या पैसा, टू को, द डेकॉय डकैत, और उसने यानी किसान ने उसका सारा धन या पैसे, रुपए पैसे सब कुछ उस डकैत को दे दिए। देन उसके बाद, द डेकॉइट डकैत, सेड बोला, अब डकैत बोला, गिव दो मी मुझे द बफेलो भैंस टू भी। और डकैत ने किसान से कहा, मुझे ये भैंस भी दो। सो, इसलिए द फार्मर किसान हैंडेड ओवर हैंडेड ओवर मतलब होता है दे देना या सौंप देना। द बफेलोज बफेलो यानी भैंस अपोस्ट्रोफी एस है, का, की, के का उच्चारण होगा। भैंस की रोप, रस्सी, टू, को द डेकॉइट डकैत। अब किसान ने डकैत को भैंस की रस्सी भी सौंप दी। देन उसके बाद द फार्मर किसान सेड बोला। फिर किसान बोला, आई, मैं हैव है गिवन दिया। आई हैव गिवन यानी मैंने दे दिया है। यू आपको एवरीथिंग सब कुछ व्हाट जो कुछ आई मेरा या मेरे हैड था। अब किसान डकैत से कहता है, मेरे पास जो कुछ भी था मैंने आपको दे दिया है। प्लीज कृपया गिव देना मी मुझे योर आपका स्टिक लाठी या डंडा। कृपया मुझे आपका डंडा दे दीजिए। बट लेकिन वाई क्यों डू यू तुम या तुम्हें नीड आवश्यकता इट यह। लेकिन तुम्हें इसकी आवश्यकता क्या है? आस्क्ड पूछा द डेकॉइट डकैत। और डकैत पूछा किसान से कि तुम्हें इसकी यानी कि डंडे की आवश्यकता क्यों है? आयल मैं करूंगा, ये आई विल का कॉन्ट्रैक्शन फॉर्म है जिसको हम लोग आयल पढ़ते हैं। गिव देना, दिस यह, स्टिक डंडा, टू को, माई मेरे, वाइफ पत्नी या धर्मपत्नी। मैं यह डंडा या लाठी अपनी धर्मपत्नी को दूंगा। शी वह, विल बी होगी, प्लीज्ड बहुत खुश, वो बहुत खुश होगी। दैट की एटलीस्ट कम से कम, आई मैं, गॉट लाया, समथिंग कुछ, फ्रॉम से, द फेयर मेला। और वह बहुत खुश होगी कि कम से कम मैं मेले से कुछ तो लाया। द डेकॉइट डकैत, गिव दिया, द स्टिक लाठी या डंडा, टू को, द फार्मर किसान। और डकैत ने किसान को वो डंडा दिया। In no time, in no time मतलब होता है पलक झपकते या कुछ ही समय में। द फार्मर किसान स्टार्टेड शुरू कर दिया, बीटिंग पीटना, द डेकॉइट डकैत को, विद से, द स्टिक डंडा। और पलक झपकते किसान ने डकैत को उसी डंडे से पीटना शुरू किया। द डकैत डकैत रैन भागा, अवे दूर। अब वो डकैत दूर भागा, लिविंग छोड़ के, द बफेलो भैंस, एंड और द फार्मर्स फार्मर यानी किसान, अपोस्ट्रोफी एस है, का की के का उच्चारण होगा।
किसान की मनी धन या रुपया पैसा बिहाइंड पीछे। अब डकैत किसान का भैंस और उसका सारा धन पीछे छोड़ के दूर भाग गया। दिस इज हाउ इस तरह द वाइज बुद्धिमान फार्मर किसान सेव्ड बचाया हिज उसका बिलोंगिंग्स बिलोंगिंग्स मतलब संपत्ति, सामान या जायदाद फ्रॉम से द डेकॉइट डकैत। इस तरह समझदार किसान ने डकैत से अपनी संपत्ति बचाई। उम्मीद है आपको आज की कहानी अच्छी लगी होगी। अब आज का सवाल, डकैत या डाकू को इंग्लिश में क्या कहते हैं? कमेंट में इसका जवाब जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही। कहानी को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं, कहानी को अपने जानकारों के बीच शेयर अवश्य करें और कमेंट करें। Thanks for watching.